पहला क्वेश्चन है, साइक्लॉप्स किसका द्वितीयक पोषक है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये क्वेश्चन पीजीटी 2004 में आया, इसके बाद टीजीटी में 2013 में पूछा गया। मैंने आपको बताया कई बार कि टीजीटी और पीजीटी में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन जो घुमा घुमा करके पूछे जाते हैं। तो साइक्लॉप्स किसका द्वितीयक पोषक है? सी सही होगा इसका ऑप्शन, नाहरुआ का, या गिनी वर्म इसी को कहा जाता है, इसका द्वितीयक पोषक होता है। आपको बता दें कि साइक्लॉप्स एक जलीय आर्थ्रोपोडा है जो क्रिस्टेसिया वर्ग का है और नाहरुआ इसके हेलमिन्थीस फाइलम का जंतु है। यह एक परजीवी है जिसका प्राथमिक पोषक मनुष्य होता है। प्राइमरी होस्ट क्या होता है? मनुष्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर एस्केरिस मादा एस्केरिस से भिन्न होता है क्योंकि इसमें होती है। तो इसका आंसर होगा सी, पिनुअल स्पिक्यूल्स। इनमें पिनुअल स्पिक्यूल्स पाई जाती है, इसलिए नर एस्केरिस मादा एस्केरिस से भिन्न होती है। जैसा कि आप लोग चित्र में देख भी रहे हैं, नर एस्केरिस मादा एस्केरिस से कई तरह से भिन्न होती है और नर की मोटाई कम होती है और इसकी पूंछ मुड़ी हुई होती है, जबकि जो मादा की होती है पूंछ बिल्कुल सीधी होती है। और नर में जो क्लोएका है, क्लोएका से दो सुई जैसी संरचनाएं निकली हुई हैं जिन्हें पिनियल स्पिक्यूल्स कहा जाता है। यानी इन्हीं सुई जैसी संरचनाओं को पिनियल स्पिक्यूल्स कहते हैं, या एक इसका दूसरा भी नाम होता है कॉपुलेटरी सीटी। कॉपुलेटरी सीटी भी इन्हीं को कहा जाता है और इन्हीं से मैथुन होता है, यानी ये मैथुन में सहायता करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीटी वर्म किस कृमि का दूसरा नाम है? सीटी वर्म किस कृमि का दूसरा नाम बताना है। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा पहला, पिनवर्म। पिनवर्म का दूसरा नाम सीटी वर्म या सीटी वर्म का दूसरा नाम है पिनवर्म। बता दें कि इसका वैज्ञानिक नाम एंट्रोवियस वर्मिक्यूलेरिस है। एंट्रोवियस वर्मिक्यूलेरिस सीटी वर्म का या पिनवर्म का क्या नाम है वैज्ञानिक? एंट्रोवियस वर्मिक्यूलेरिस। यह मनुष्य का सबसे साधारण निमेटोड परजीवी है। साधारण है, निमेटोड है और परजीवी है, जो लगभग संपूर्ण विश्व में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संघ में वास्तविक देह गुहा अनुपस्थित होती है? चार संघ दिए गए हैं, nematoda, एनिलिडा, इकाइनोडर्मेटा, मोलस्का। इसमें ऐसा कौन सा संघ है जिसमें वास्तविक देह गुहा अनुपस्थित होती है या नहीं पाई जाती है? पीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा पहला, nematoda में। nematoda में वास्तविक देह गुहा अनुपस्थित होती है। आप लोगों को बता दें कि वास्तविक देह गुहा है क्या वास्तव में। तो वास्तविक देह गुहा वह होती है जो भ्रूणीय मीसोडर्म से उत्पन्न होती है, यानी एम्ब्रियोनिक मीसोडर्म से उत्पन्न देह गुहा को वास्तविक देह गुहा कहा जाता है। और यह गुहा जितने भी विकल्प दिए गए हैं इनमें से सबको छोड़कर संघ जो nematoda है, nematoda संघ में नहीं होती है, बाकी सभी में पाई जाती है। और इस संघ में आभासी सीलोम गुहा पाई जाती है। कैसा? स्यूडोसिलोमिक गुहा पाई जाती है, जो कि भ्रूण ब्लास्टोसील गुहा से उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वुचरेरिया के द्वारा फाइलेरियासिस जिस कारण से होता है वह है क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन से होगा पहला, लसिका ग्रंथियों में अवरोध के कारण। बता दें कि फाइलेरिया परजीवी वुचरेरिया लसिका ग्रंथियों में तथा वाहिनियों में अवरोध उत्पन्न कर देते हैं और ये विशेषकर नीचे के पैरों में जनन अंगों की लसिका वाहिनियों में होते हैं, जिस कारण से सूजन उत्पन्न हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथी पांव नामक रोग का वाहक है। हाथी पांव नामक रोग का वाहक बताना है क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, क्यूलेक्स मच्छर, मादा एनाफ्लीज मच्छर, संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो हाथी पांव नामक रोग का वाहक होगा सी, संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर। अगर संक्रमित है तब तो होगा, क्यूलेक्स मच्छर के से केवल नहीं होगा, संक्रमित मच्छर से होगा। किससे? क्यूलेक्स से। बता दें कि हाथी पांव या फाइलेरिया रोग वुचरेरिया ब्रैंकफ्टी द्वारा होता है, वुचरेरिया ब्रैंकाफ्टी के द्वारा उत्पन्न होता है और इसका वाहक या वेक्टर एक संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर होता है। अगर वो संक्रमित है, अगर उसके अंदर संक्रमण है तभी होगा। और जब एक संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर मनुष्य को काटता है तो इसके परजीवी मनुष्य के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। अगर आप लोग हाथी पांव रोग पर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के डिटेल से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथी पांव अथवा फाइलेरिया का रोग स्थानांतरित होता है। हाथी पांव अथवा इसी को फाइलेरिया का रोग कहा जाता है। तो ये रोग स्थानांतरित होता है किसके द्वारा? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन सही होगा बी, मच्छर के द्वारा स्थानांतरित होता है। टीजीटी 2010 में पूछा गया था। और किस मच्छर के द्वारा? तो मैंने बताया था क्यूलेक्स मच्छर के द्वारा या संक्रमित क्यूलेक्स मच्छर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुचरेरिया उत्पन्न करता है। बुचरेरिया क्या उत्पन्न करता है? सभी लोग अब तक जान चुके होंगे, कई बार प्रश्न पूछा गया घुमा घुमा करके। तो इसका आंसर होगा डी, हाथी पांव या फाइलेरिया रोग वुचरेरिया उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल कृमि के कारण कौन सा रोग होता है? गोल कृमि या nematoda के कारण कौन सा रोग हो जाता है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा बी, फाइलेरियसिस नामक रोग गोल कृमि के कारण उत्पन्न होता है और फाइलेरियसिस नामक जो रोग है ये वुचरेरिया द्वारा उत्पन्न होता है। यह एस्केहेलमिन्थीस या nematoda संघ का जंतु है और इस रोग के परजीवी का वाहक मादा क्यूलेक्स मच्छर होता है। वाहक कौन है? मादा क्यूलेक्स मच्छर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वुचरेरिया ब्रैंकाफ्टी का लार्वा है। वुचरेरिया ब्रैंकाफ्टी का लार्वा है कौन सा बताना है? पहला माइक्रोफाइलेरिया लार्वा, माइक्रोफाइलेरिया लार्वा। बता दें आपको कि यह अल्प विकसित शिशु प्रावस्था में होता है, अल्प विकसित शिशु प्रावस्था में होता है। वुचरेरिया एक परजीवी है, मैंने आपको बताया ही है, जो फाइलेरिया या हाथी पांव नामक रोग उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरायुजी प्रायः मिलता है। जरायुजी किसमें मिलता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा पहला, वुचरेरिया में जरायुजी मिलता है। बता दें कि फाइलेरिया वर्म या वुचरेरिया एक जरायुजी गोल कृमि है, राउंड वर्म है, क्योंकि यह अल्प विकसित शिशु को जन्म देता है। ऐसे जंतु जो शिशु को जन्म देते हैं जरायुजी कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिसेंशियल अधिचर्म पाया जाता है। सिसेंशियल अधिचर्म किसमें पाया जाता है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, एस्केरिस में सिसेंशियल अधिचर्म पाया जाता है। आपको बताते चलें कि एस्केरिस की अधिचर्म जो होती है, जो एपिडर्मिस होती है, इसमें अलग-अलग कोशिकाएं नहीं होती हैं, बल्कि इसमें साइटोप्लाज्म की एक सतत या कॉन्टिन्यूअस स्तर पाया जाता है, जिसमें केंद्रक बिखरे हुए होते हैं और उसे ही सिसेंशियल या सिनोसिटिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। लैंगिक द्विरूपता किसमें पाई जाती है? हाइड्रा में, केचुआ में, स्केरिस में, आंत्रकृमि में। किसमें लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, एस्केरिस में लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। आपको बता दें कि जब नर तथा मादा यानी मेल और फीमेल को बाह्य लैंगिक लक्षणों के आधार पर अलग-अलग पहचाना जा सके, उसे ही लैंगिक द्विरूपता कहा जाता है। तो लैंगिक द्विरूपता किसे कहते हैं, यानी सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म किसे कहा जाता है? जब नर को आप अलग पहचान सकें, मादा को अलग पहचान सकें, बाह्य लक्षणों को देखकर आप पहचान लें, उसे ही लैंगिक द्विरूपता कहा जाता है या सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म कहा जाता है। तो एस्केरिस को नर एवं मादा में बाह्य लक्षणों के आधार पर उन्हें अलग-अलग पहचाना जा सकता है, देखा जा सकता है, इसीलिए इसमें एस्केरिस ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंगिक द्विरूपता स्पष्ट दिखाई देती है किसमें? आंसर सही होगा सी, एस्केरिस में। वो क्वेश्चन टीजीटी 2009 में आया था। फिर देखिए उसी क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया थोड़ा सा टीजीटी 2011 में। कई बार क्वेश्चन घुमा घुमा करके पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्केरिस का प्रथम तरुण डिंभक कहलाता है। एस्केरिस का प्रथम तरुण डिंभक कौन कहलाता है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा बी, रेहेब्डिटिफॉर्म लार्वा। रेहेब्डिटिफॉर्म लार्वा डिंभक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोफाइलेरियाई रात में निवास करते हैं किसमें? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें ऑप्शन से होगा पहला, परिवेशी वाहिकाओं में निवास करते हैं। आपको बताते चलें कि माइक्रोफाइलेरियाई वुचरेरिया ब्रंकैफ्टी की संक्रामक लार्वा अवस्था है जो फाइलेरिया रोग उत्पन्न करता है और मनुष्य के रुधिर में ये परजीवी और रात दिन में अलग-अलग तरह के निवास करते हैं। रात और दिन में अलग-अलग तरह से निवास करते हैं या रहते हैं। रात में ये ऊपरी तथा बाहरी रुधिर वाहिकाओं में रहते हैं, जबकि दिन में ये भीतरी रुधिर वाहिकाओं में निवास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक का कोई मध्यस्थ पोषक नहीं होता? ऐसा कौन सा है जिसका कोई भी मध्यस्थ पोषक नहीं होता है, बीच का पोषक नहीं होता है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, एस्केरिस का। बता दें कि जितने भी विकल्प हैं, इन विकल्पों में एस्केरिस ऐसा परजीवी है जो अपना जीवन चक्र एक पोषद में पूरा कर लेता है, एक ही होस्ट में पूरा कर लेता है। इसका कोई भी द्वितीयक या मध्यस्थ पोषक नहीं होता है। सामान्यतः एस्केरिस का पोषद मनुष्य ही होता है, जबकि जो अन्य ऑप्शन दिए गए हैं, अन्य ऑप्शनों में सभी के द्वितीयक पोषक भी होते हैं, यानी अपना जीवन चक्र एक से लेकर के दो पोषकों में पूरा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस परजीवी के लिए द्वितीयक पोषक की आवश्यकता नहीं होती? ऐसा कौन सा परजीवी है जिसके लिए द्वितीयक पोषक की आवश्यकता नहीं होती है? तो देखिए प्रश्न घुमाकर पूछा गया है, वो टीजीटी 2004 में पूछा गया था, ये टीजीटी 2002 में उसके पहले आया था। तो घुमा घुमाकर प्रश्न पूछे जाते हैं, आप लोग ध्यान रखेंगे। इसका आंसर क्या होगा? सी, एस्केरिस। एस्केरिस जो होता है इसका पोषक केवल मनुष्य होता है, एक ही पोषक होता है, एक ही पोषक में अपना जीवन चक्र, एक ही होस्ट में जीवन चक्र पूरा कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस परजीवी का मध्यवर्ती पोषी नहीं होता? मध्यवर्ती पोषी नहीं होता है, तो इसका आंसर होगा बी, एस्केरिस का मध्यवर्ती पोषी नहीं होता है। चाहे मध्यवर्ती कहिए, चाहे मध्यस्थ कहिए, चाहे द्वितीयक कहिए, बात एक ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस परजीवी में इंटरमीडिएट होस्ट नहीं पाया जाता? ऐसा कौन सा परजीवी है जिसमें इंटरमीडिएट होस्ट नहीं पाया जाता है? तो इसका आंसर होगा बी, एस्केरिस में इंटरमीडिएट होस्ट नहीं पाया जाता है। मैंने आपको कई बार बताया, देखिए कितनी बार क्वेश्चन घुमा घुमा करके पूछे जाते हैं, सेम वही क्वेश्चन को अलग तरीके से पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्केरिस में उत्सर्जन अंग इस आकार का होता है। एस्केरिस में उत्सर्जन अंग या एक्सक्रीटोरी सिस्टम किस आकार का होता है? तो आंसर होगा सी, एच आकार का होता है। और यह अकेली कोशिका से विकसित होता है जिसे रीनेट कोशिका कहा जाता है। जो अकेली कोशिका होती है जिससे विकसित होता है उसे क्या कहते हैं? रीनेट कोशिका कहते हैं। और इस कोशिका से नलिकाओं का निर्माण होता है। ये संपूर्ण कैनाल आपस में मिलकर एच के आकार की दिखाई देती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबीय शुक्राणु पाए जाते हैं। अमीबीय शुक्राणु किसमें पाए जाते हैं? टीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा डी, एस्केरिस में अमीबीय शुक्राणु पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूट नॉट रोग उत्पन्न होता है। रूट नॉट रोग उत्पन्न होता है किससे? ऑप्शन सही होगा बी, निमेटोड से रूट नॉट रोग उत्पन्न होता है। आपको बता दें कि रूट नॉट है क्या वास्तव में। मेलोयडोजाइन नामक निमेटोड की कुछ प्रजातियां विभिन्न वृक्षों, झाड़ियों, साग की जड़ों को रोगग्रस्त कर देती हैं, उसे ही रूट नॉट रोग कहा जाता है। मेलोयडोजाइन की यानी इस जो निमेटोड है इसकी कुछ प्रजातियां जो होती हैं वो वृक्ष को, झाड़ी को, साग की जड़ों को रोगग्रस्त कर देती हैं, उसे ही रूट नॉट रोग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोवा लोवा द्वारा संचरित संक्रमण का संवाहक होता है। लोवा लोवा के द्वारा संचरित संक्रमण का संवाहक बताना है। ऑप्शन सही होगा ए, क्राइसॉप्स प्रजाति। क्राइसॉप्स प्रजाति होती है। लोआ लोआ एक निमेटोड है जो लोआ लोआ फाइलेरियासिस नामक रोग उत्पन्न करता है।